हेलो दोस्तों, मैं हूं राघवेंद्र, आप सभी का Competition Community में स्वागत करता हूं। जैसा कि हमने प्रॉमिस किया था कि 10 मई से हम लोग डेली दोपहर 2 बजे CDP और और, और आपका पेडागॉजी का जो सेक्शन है, जो कि शिक्षक और सहायक शिक्षक में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, उसको हम लोग लेकर आए हैं। साथ ही साथ इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे Competition Community के वेबसाइट विजिट कर कर आप इसको प्राप्त कर सकते हैं और ये पूरी तरह से ये पूरी सीरीज जो है आपको निःशुल्क प्राप्त होगी हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका शिक्षक और सहायक शिक्षक में और, और टेट की जो भर्तियां हैं इसमें ना शिक्षा मनोविज्ञान यानी शिक्षा मनोविज्ञान का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, उसको आज हम लोग पहले दिन स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए शिक्षा मनोविज्ञान में हम लोग अधिगम पर चर्चा करेंगे। अधिगम क्या होता है, यानी लर्निंग क्या होती है, यानी सीखना क्या होता है, इसको हम लोग देखेंगे। तो चलिए आइए समझते हैं और साथ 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 हम लोग क्वेश्चन भी करते जाएंगे कि कौन कौन से पेपर में क्या क्या प्रश्न हमारे छत्तीसगढ़ में पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अधिगम क्या है, तो देखिए अधिगम, अधिगम क्या होता है। अधिगम, अधिगम का मतलब होता है सीखना। सिंपल सा अगर मतलब कहें तो अधिगम का मतलब है सीखना। तो सीखना जो है आपका ये इसका मतलब है। इसके अलावा सीखना मतलब क्या, कैसे, तो जब आप सीखते हैं तो कुछ ना कुछ आप करेंगे और करेंगे तो आपका व्यवहार बदलेगा, और व्यवहार जब बदल गया तो वो जो व्यवहार जो परिवर्तन हुआ अगर वो स्थायी हो जाए तब हम जाके कहेंगे कि हाँ अधिगम हुआ है। ठीक है, तो याद रखिएगा अधिगम का यानी लर्निंग का मतलब सीखना तो है, मगर कैसा सीखना है, तो अगर व्यवहार आपका परिवर्तित हुआ और व्यवहार में जो परिवर्तन है वो स्थायी हो गया तो उसको हम लोग कहते हैं अधिगम हो गया। ठीक है, तो इसका एक डेफिनेशन आता है, व्यवहार में स्थायी परिवर्तन ही अधिगम कहलाता है। ठीक है, तो अधिगम की एक डेफिनेशन है, व्यवहार में परिवर्तन या स्थायी परिवर्तन। देखिए परिवर्तन और कई तरीके से आते हैं, आगे समझेंगे। तो व्यवहार में परिवर्तन कैसे आता है, कैसे आप अपने व्यवहार में परिवर्तन कर सकते हैं, तो देखिए इसके तीन, तीन आपके स्टेप होते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रशिक्षण लेना है। प्रशिक्षण लेने के बाद आप उसका अभ्यास करेंगे और अभ्यास करने के बाद आप उसमें क्या हो जाएंगे, पारंगत हो जाएंगे। उसके बाद आपका पास अनुभव आ जाएगा। तो ये तीन चीजें, व्यवहार में कैसे परिवर्तन आता है, तो सबसे पहले प्रशिक्षण लिया आपने, और प्रशिक्षण लेने के बाद फिर क्या हुआ, अभ्यास किया उसका, डेली अभ्यास कर रहे हैं, और उसके बाद उसका अनुभव आपको मिल गया और उसमें आपने उसको आप व्यवहार को आपने एकदम स्थायी कर लिया, इसी को हम लोग अधिगम कहेंगे। जैसे एक एग्जाम्पल से आप ज्यादा अच्छा समझ पाएंगे। देखिए छोटे थे हम तो हम लोग क्या करते थे, हिंदी जो है हिंदी सुलेख लिखने की कोशिश करते थे, प्रैक्टिस करते रहते थे, प्रशिक्षण लेते थे, क कबूतर का, ख खरगोश का, तो ये क कबूतर प्रशिक्षण ले रहे हैं। उसके बाद डेली अभ्यास करवाते थे, गुरुजी बहुत मारते थे, ठीक है, कबूतर कबूतर लिखना पड़ता था, अभ्यास करते डेली लिखते थे, मम्मी लोग भी करवाते थे प्रैक्टिस, बेटा लिखो लिखो। और उसके बाद धीरे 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 हमने हमको अनुभव हो गया और हमने क्या कर लिया है, उसको अब स्थायी रूप से हमने सजा लिया है। जैसे अब हम लोग स्पष्ट रूप से क लिख पाते हैं, तो ये जो लिख पाते हैं ये हो गया हमारा अधिगम। जब हम इस तीनों प्रक्रिया से गुजरते हैं, प्रशिक्षण, अभ्यास और अनुभव, ये तीनों प्रक्रिया को जब हम पूर्ण करते, पूर्ण करने के बाद व्यवहार में अपने परिवर्तन लाते हैं और वह जो व्यवहार में परिवर्तन वो स्थायी हो जाए तब हम कहेंगे कि सीखना हो गया है, लर्निंग हो गई है। तो आप समझिएगा ये जो सीखना है ये क्या होता है, व्यवहार में स्थायी परिवर्तन है, ठीक। इसके अलावा देखो दूसरा एग्जाम्पल भी आप समझ लो ऐसे कि मान लीजिए आपने क्या किया, पहले दिन गाड़ी चलाई, ठीक है, बाइक या आपका साइकिल चलाने की प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो पहले दिन क्या करोगे, प्रशिक्षण लोगे, धीरे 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 आप क्या करोगे, उसका अभ्यास करोगे, थोड़ा सा जाओगे, फिर गिरोगे, फिर चलोगे, फिर चलोगे, ऐसे होता है। और उसके बाद फिर आपको धीरे धीरे अनुभव हो जाएगा कि कहाँ पर क्लच है, कहाँ पर ब्रेक है, कैसे चलाना है, उसका बैलेंस कैसे करना है, आपको आइडिया हो जाएगा। और उसके बाद आपका व्यवहार बदल जाएगा उस गाड़ी के लिए, आप स्थायी रूप से उस गाड़ी को चलाने लगोगे। इसका मतलब क्या हुआ, आपने गाड़ी चलाना सीख लिया है। तो व्यवहार में परिवर्तन जो है अगर प्रशिक्षण, अभ्यास और अनुभव से हुआ है तब जाकर हम कहते हैं कि हाँ अधिगम हुआ है, आपका सीखना कंप्लीट हो गया है, ठीक। तो याद रखिएगा ये ये जो व्यवहार में परिवर्तन के जो जनक है ये जेबी वॉटसन है। व्यवहार के जनक किसको कहते हैं, जेबी वॉटसन को थोड़ा सा याद रखिएगा, जो मैं व्यवहार बता रहा हूं इसके। उसके अंदर व्यवहार, व्यवहार का विज्ञान किसने दिया है, वॉटसन ने खोजा था। और सर्वप्रथम कौन सी बुक लिखी है उन्होंने, तो लिखा है मैकडूगल, ठीक है, आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी में उन्होंने क्या किया है, तो ये बुक में उन्होंने बताया है कि व्यवहार का क्या होता है, व्यवहार कैसे परिवर्तन किया जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये तीनों कारण से अगर आपके व्यवहार में स्थायी परिवर्तन हो रहा है उसी को हम लोग क्या कहेंगे, अधिगम कहते हैं। इसके अलावा अधिगम जो है और कारणों से भी, सॉरी, व्यवहार में परिवर्तन जो है वो और कारणों से भी होता है, ठीक। तो वो कैसे होता है, मान लीजिए आपने क्या किया है, आपकी तबीयत खराब है तो भी तो आपका व्यवहार बदल जाएगा ना, तो क्या वो अधिगम होगा? जी नहीं, वो अधिगम नहीं कहलाएगा। या कभी-कभी मादक पदार्थों का सेवन कर लेते हैं, उसके बाद भी इधर चला मैं उधर चला हो जा रहा है, तो क्या वो अधिगम होगा? जी नहीं। अगर कुछ अपरिस्थितियों के कारण, जैसे मान लीजिए आप, आपका नेचर ही वैसा है, ठीक, गुस्सा ही रहे, तो आपका जैसे आपने गुस्सा हुआ तो आपका व्यवहार बदल जाएगा। तो आपका संवेग अगर परिवर्तन हो रहा है, उसके कारण आपका व्यवहार में परिवर्तन हो रहा है, उसको अधिगम हम लोग नहीं कहते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा केवल और केवल तीन कारणों से आपके व्यवहार में परिवर्तन होना चाहिए, प्रशिक्षण, उसके बाद अभ्यास और उसके बाद अनुभव। और उससे लिया हुआ ज्ञान, उससे प्राप्त आपका जो भी आपका ज्ञान है उसको हम लोग अगर व्यवहार में परिवर्तन आता है उसको हम लोग अधिगम कहते हैं, ठीक है। उम्मीद है आपको अधिगम की परिभाषा समझ में आई होगी। अगर देखिए इसके आगे और थोड़ा सा चलें, देखो अधिगम के लिए ना कई कई मनोवैज्ञानिकों ने, कई शिक्षा शास्त्रियों ने अलग अलग थ्योरी दी है। इस थ्योरी को थोड़ा सा एक बार आपको एक बार एक लाइन आपको पढ़नी है, उसके बाद हम लोग और चर्चा करेंगे। देखिए अधिगम के लिए देखिए अधिगम का ये बता चुका हूं, मूल प्रवृत्ति, विकास, बीमारी, थकान या मादक पदार्थों का सेवन करने से आपके व्यवहार में अगर परिवर्तन आता है उसको हम लोग अधिगम नहीं कहते। क्लियर है। उसके साथ साथ देखिए क्रो एंड क्रो की क्या परिभाषा है। देखिए आदत, अभिवृत्ति और ज्ञान का अर्जन करना ही अधिगम कहलाता है, इसको याद रखिएगा। तीन बातें कही है क्रो, आदत, अभिवृत्ति और ज्ञान का अर्जन करना यानी उसको प्राप्त करना ही क्या कहलाएगा, आपका क्या कहलाएगा, अधिगम कहलाएगा। गिलफोर्ड क्या बोलते हैं, व्यवहार के कारण व्यवहार में आया परिवर्तन ही क्या कहलाएगा, अधिगम कहलाएगा। जैसे व्यवहार करते हैं, जैसा आप व्यवहार करेंगे वैसा व्यवहार प्राप्त होगा।
ठीक है। हमने जैसे विश किया किसी को, जय राम जी की, जय राम जी की, दो तीन चार दिन करोगे, उसके बाद दूसरा वाला भी आपको देख के आगे आगे से करेगा, तो व्यवहार के कारण व्यवहार में आया परिवर्तन आया, उसी को क्या कहेंगे, अधिगम कहेंगे। ये कौन बोलते हैं, गिलफोर्ड कहते हैं, ठीक है। कहते हैं ना गुड मॉर्निंग गुड नाइट, तो जब आप कहते हैं ना सामने वाला भी आपको विश करता है और धीरे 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 स्थायी हो जाता है, आपके देखते ही रैंडम निकलने लगता है। इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, गिलफोर्ड ने कहा व्यवहार के कारण अगर व्यवहार में परिवर्तन आया तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, आपको गिलफोर्ड की परिभाषा में अधिगम कहेंगे। उसके बाद देखिए विलियम वुडवर्थ क्या बोलते हैं, अधिगम विकास की एक प्रक्रिया है। अधिगम जो है विकास की अभी अभी विशेषता में देखेंगे, अधिगम जो है निरंतर चलता रहता है, जीवन पर्यंत चलता रहेगा ना, ठीक है, सीखना हमेशा चलता रहता है ना। तो अधिगम विकास की एक प्रक्रिया है, नवीन ज्ञान या नवीन प्रतिक्रियाओं का अर्जन ही अधिगम है, ठीक है। नया नया सीखना, नया नया सीखना ही क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है। जरूरी नहीं है हालांकि विशेषता में कि नया हमेशा ही आप सीखो, ठीक है, कभी चीजें पुरानी होती है उसे नया सीखते हैं। तो ये इन्होंने क्या कहा है वुडवर्थ ने, नवीन ज्ञान और नवीन प्रतिक्रियाओं का अर्जन क्या कहलाता है, अधिगम कहलाता है। ये डेफिनेशन है लोगों की, आपको याद करनी है। बी एफ स्किनर का क्या कहना है, अधिगम व्यवहार में उत्तरोत्तर अनुकूलन की प्रक्रिया, ओके। उसके बाद नेक्स्ट आपका आइजैक, अधिगम की नवीन एवं स्थायी परिवर्तन के अंदर सीखने की प्रक्रिया है, आइजैक का थोड़ा सा याद रखिएगा। और गेट्स क्या कहते हैं, प्रशिक्षण और अनुभव के कारण व्यवहार में आया परिवर्तन, वही तो बता रहा था अभी। तो प्रशिक्षण करते हैं और अनुभव प्राप्त करते हैं, साथ साथ मैंने अभ्यास भी बताया। तो इन्होंने दो चीजों के लिए, प्रशिक्षण और अनुभव के कारण अगर व्यवहार में आपका परिवर्तन आया उसको हम लोग क्या कहेंगे, अधिगम यानी सीखना कहते हैं। चलिए इसके आगे देखते हैं थोड़ा सा अधिगम की विशेषताएं। तो थोड़ा सा देखो तो अधिगम की की विशेषताएं, अधिगम की विशेषताओं की अगर हम लोग बात करें तो ध्यान दीजिएगा, अधिगम देखो सबसे पहले अधिगम निरंतर चलने वाली प्रक्रिया, निरंतर जन्म से लेकर मृत्यु तक आप सीखते हैं। तो पहला क्या हो जाएगा, अधिगम जन्म से मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है, पहला पॉइंट। एक और बात, अधिगम जो है वो स्वतः नहीं होता है, मतलब ऐसा नहीं है कि आप बैठे हैं सोए हैं और अपने आप सीख रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। अधिगम के लिए आपको प्रयास करना पड़ेगा, यह स्वतः प्रक्रिया नहीं है, यह अपने आप नहीं होती है। अगर आप मान लीजिए गाड़ी चलाना चाहते हैं तो सोच रहे हैं सोए सोए मैं सीख जाऊं, तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं। अधिगम के लिए प्रयास करना है तो अधिगम के लिए क्या करना पड़ता है, प्रयास करना पड़ता है, स्वतः प्रक्रिया नहीं है, ये स्वतः प्रक्रिया नहीं है। अधिगम एक स्वतः प्रक्रिया नहीं है, अपने आप होता ही नहीं है। अधिगम के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, प्रयास करना पड़ेगा। और चूंकि प्रयास करना है तो ये जटिल प्रक्रिया भी है, ठीक है, याद रखिएगा ये कैसी प्रक्रिया है, तो एक ये जटिल प्रक्रिया है, ठीक, जटिल प्रक्रिया। अधिगम क्या होती है? तो एक जटिल प्रक्रिया है। आप ऐसा नहीं है कि सब चीज आसान होता है। जब भी आप अपने बॉडी को मूव करोगे, हिलाओगे, जब काम करोगे तो क्या होगा, जैसे स्वतः प्रक्रिया नहीं है तो क्या होगा, ये जटिल प्रक्रिया ही हो जाएगी। जब भी आप बॉडी को रेस्ट से छोड़ेंगे, ठीक है, अपने कंफर्ट जोन को छोड़ेंगे तो आपको दिक्कत होगी है, और दिक्कत होना ही क्या होगा, जटिल प्रक्रिया। जैसे देखो अभी सोए थे, अभी छह महीना साल भर से आ नहीं रहा वैकेंसी, अभी उठ गए हैं, एकदम जाग गए हैं, ठीक है, कष्ट हो रहा है थोड़ा पढ़ने में, एकदम कुछ कुछ अब समझ में नहीं आ रहा होगा, पार हो जा रहा होगा। तो वही बोल रहा है कि अधिगम क्या है, एक जटिल प्रक्रिया है। जब भी आप सीखने की कोशिश करोगे तो थोड़ी सी आपको क्या करना है, कंफर्ट जोन से बाहर आना ही पड़ता है, ठीक है। उसके बाद देखिए और क्या है, और विशेषताएं देखिए, ठीक है। अधिगम के लिए, अधिगम के लिए प्रेरणा आवश्यक है, ठीक है। प्रेरणा मतलब आपका अभी प्रेरणा आवश्यक है, यानी मोटिवेशन आपको चाहिए। अधिगम आपको चाहिए, अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपको आपके अंदर मोटिवेशन होनी चाहिए। कोई भी चीज अगर सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले प्रेरणा, और वही प्रेरणा कैसी होनी चाहिए, आत्म प्रेरणा। देखो जी मोटिवेशन, देखो सेल्फ मोटिवेशन जो है वो बहुत जरूरी है, ठीक है। एक्सटर्नल भी होता है, इंटरनल जरूरी है। क्या होता है, कभी-कभी हम देखे होंगे आप लोगों ने यूट्यूब में बहुत सारे वीडियो देख लिए, मोटिवेशन से भर गए, लोग बताए भाई पढ़ भाई, भाई कुछ नहीं हो सकता, बहन पढ़, ऐसे करके होता है। मगर उसके बाद भी आप घर गए, उसके बाद एक दिन, उसके बाद दूसरे दिन ठंडा गए। मगर वही देखिए याद रखिएगा, अगर आपके अंदर से आता है, ठीक है, अंदर से कि मेरे को पढ़ना है, खुशी हो रही है पढ़ के, तो समझिए कि आपका अधिगम होगा है, ठीक है, अधिगम हुआ है। तो याद रखिएगा अधिगम के लिए क्या चाहिए, प्रेरणा चाहिए। और प्रेरणा कैसी होनी चाहिए, आत्म प्रेरणा चाहिए, ठीक है, खुश होना चाहिए। अगर आप पढ़ के खुश होते हैं तो याद रखिएगा तब आप सीखने के लिए अग्रसर हैं, अगर सीखना चाहते हैं तो, ठीक है। इसके अलावा देखो तो ये कैसा है, तो ये आपका मानसिक प्रक्रिया है, मानसिक और सामाजिक भी होती है। अधिगम क्या होता है, मानसिक और सामाजिक प्रक्रिया भी है। मानसिक यानी मन से, मतलब आपको दिमाग का प्रयोग करना पड़ेगा आपको, ठीक है, और सामाजिक यानी समाज में रहकर भी आप सीखेंगे। और साथ साथ एक और लास्ट पॉइंट, ये आपका क्या है, सार्वभौमिक प्रक्रिया है, सार्वभौमिक, ठीक, कैसी प्रक्रिया है, सार्वभौमिक प्रक्रिया है। सार्वभौमिक यूनिवर्सल, आपका यूनिवर्सल लर्निंग कैसी होती है, यूनिवर्सल होती है, यानी सब लोग सीखते हैं, यानी जानवर भी सीखते हैं, ठीक है, आपका आपका मनुष्य भी सीखते हैं, सभी लोग सीखते हैं। सार्वभौमिक प्रक्रिया यानी यूनिवर्सल प्रक्रिया। जैसे देखिए जानवर कैसे थे, आपने डॉगी वॉगी की जो आपने जो पालते हैं उन्होंने देखा होगा, उसको बहुत अच्छे से ट्रेन कर लेते हैं, बुलाते हैं तो आ जाता है, हाथ हिलाता है, हाथ मिलाता है, तो वो लर्निंग ही हो रहा है ना। धीरे धीरे क्या हो रहा है, उसको प्रशिक्षण दे रहे हैं, फिर वो अभ्यास कर रहा है, और उसके बाद क्या है, उसको अनुभव आ जा रहा है, ठीक है। बोलते हैं ना टॉमी टॉमी टॉमी, हाथ दो हाथ दो, हाथ मिला, शेक हैंड, तो वो हाथ मिलाता है, वही क्या है, सार्वभौमिक, यानी ये जानवरों में भी होता है, साथ साथ मनुष्यों में भी होता है, ठीक है। तो अधिगम कैसा है, सार्वभौमिक प्रक्रिया है, ये अभी विशेषताएं होंगी, ठीक है। इसके अलावा देखो तो अधिगम के अधिगम के क्षेत्र, अधिगम कितने क्षेत्रों में हो सकता है, यानी अधिगम किन किन क्षेत्रों में होता है, तो अधिगम के याद रखिएगा तीन क्षेत्र होते हैं। कितने क्षेत्र होंगे? तीन। कौन कौन से? तो एक होता है संज्ञान, संज्ञानात्मक क्षेत्र, दूसरा होता है क्रियात्मक, और तीसरा होता है आपका भावना, भाव, भावात्मक। ठीक है, भावात्मक। ठीक है, देखो संज्ञानात्मक क्या होता है, संज्ञान मतलब होता है ज्ञान। जब आप ज्ञान का प्रयोग करके, ज्ञान इंद्रियों का प्रयोग करके सीखते हैं तो उसको संज्ञानात्मक पक्ष कहते हैं। अधिगम क्षेत्र में जैसे आप दिमाग का दिमाग लगाए, दिमाग से सीखे, ठीक है, कुछ मान लीजिए बनाना है तो मैं आपका क्या है, दिमाग लगा के बनाया, सॉफ्टवेयर बना, दिमाग लगा दिए, ठीक। उसके बाद क्रियात्मक पक्ष, मान लीजिए आप क्रिया करके सीख रहे हैं, ठीक, जैसे आपने क्या सीखा है, आपका बाइक चलाना सीखा, क्रिया करके सीखा, रोड पे गए तब से जाकर सीखा, तो क्रियात्मक पक्ष। और भावनात्मक पक्ष दिल से, यानी आप घर में जाके संस्कृति, अपनी संस्कृति, अपनी कल्चर को सीखते हैं, भाव से सीखते हैं। आप जब छोटे थे तो माता पिता रोज आपको पैर परवाना, प्रणाम करना सिखाते थे, धीरे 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 अनुभव करते करते, प्रयास करते करते, अनुभव करते आगे आपको, तो आज भावनात्मक पक्ष, आज बड़ों को देखते हैं तो आदर से, सम्मान से क्या करते हैं, पैर छूते हैं या प्रणाम करते हैं, तो ये क्या हो, भावनात्मक पक्ष, ये क्या हो गया, अधिगम हो गया। तो अधिगम के तीन क्षेत्र होते हैं, कौन कौन से, संज्ञानात्मक पक्ष, ठीक है, जब संज्ञान से यानी ज्ञान से आप सीखते हैं, ठीक, क्रियात्मक पक्ष जब क्रिया करके सीखते हैं, ठीक है, कोई हाथ पैर चला कर सीखोगे, और उसके अलावा भावात्मक पक्ष यानी आपका जब इमोशन के साथ आप सीखोगे, जैसे घरों में जो पारिवारिक वातावरण होता है उसमें जब हम सीखते हैं उसको क्या बोलेंगे, भावनात्मक पक्ष बोल देंगे, ठीक है। तो आपका अधिगम के ये क्षेत्र हो गए, ओके। उसके बाद देखिए अधिगम की भी आपके अधिगम को प्रभावित करने वाले करने वाले कारक, अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक, ध्यान दीजिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक यानी सीखने को कौन कौन सी चीजें प्रभावित करती है ये हम देखते हैं। तो सीखने के देखिए बहुत सारी चीजें प्रभावित करती हैं, उसको ध्यान दीजिए। सीखने में सबसे पहले सीखने को क्या प्रभावित करता है, तो सबसे पहले देखिए आपका अभिप्रेरणा, अभी अभी बता भी रहे थे प्रेरणा। अगर आपके अंदर मोटिवेशन नहीं है तो आप यकीन मानिए आप सीख नहीं पाएंगे। यदि आपके अंदर ललक नहीं है, अगर आप मेहनत नहीं करना चाहते तो जॉब जो है, जॉब बहुत मुश्किल से या नहीं लगेगी। यानी आपको मोटिवेशन की जरूरत है, आपको अभिप्रेरणा की जरूरत है, मन की इच्छा की जरूरत है। अगर आपके अंदर इच्छा ही नहीं है तो आप उसको कैसे प्राप्त करिएगा बताइए, ठीक। तो याद रखिएगा अभिप्रेरणा जो है बहुत जरूरी है अधिगम के लिए, आपको अधिगम करने के लिए यानी सीखने के लिए, लर्निंग के लिए सबसे जरूरी जो चीज है वो अभिप्रेरणा है, मोटिवेशन है। सबसे देखो कभी कभी क्या होता है, प्रश्नों का स्वरूप देखना, कहता है जरूरी क्या है, सबसे ज्यादा जरूरी क्या है, तो अधिगम सीखने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होगा अभिप्रेरणा। सब में सबसे ज्यादा जरूरी क्या है, अभिप्रेरणा है, ठीक है। उसके बाद देखिए दूसरा इफेक्ट होता है जैसे कौन प्रभावित करता है, तो वातावरण। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपका वातावरण भी प्रभावित करता है। अगर अच्छा वातावरण है, स्कूल का, घर का माहौल अच्छा है तो आप जल्दी सीख जाते हैं, उस चीजों को जल्दी पकड़ लेते हैं, ठीक है। और अगर वातावरण सही नहीं है तो आपको सीखने में दिक्कत होती है और आप क्या होता है, पीछे रह जाते हैं। तो वातावरण भी प्रभावित करता है, तीसरा है वंशानुगत, ठीक है, वंशानुगत प्रक्रिया जो है, वंशक्रम या वंशानुगत। अगर थोड़ी सी, अगर मान लीजिए वंशक्रम में अगर प्रॉब्लम है, ठीक है, आपके पीढ़ियों में अगर कोई दिक्कत है, आपकी मनस्थिति अगर खराब है, तो भी आपको अधिगम सीखने में दिक्कत होगी, ठीक है। मगर इसमें सबसे ज्यादा क्या है, अभिप्रेरणा है। उसके बाद देखिए तो टीचर के लेकर बात करें तो टीचर की अगर बात करें तो देखो टीचर में अगर शिक्षण विधियां अगर गलत है, ठीक है, और देखिए अभिप्रेरणा छात्रों के लिए भी जरूरी है और अभिप्रेरणा शिक्षक के लिए भी जरूरी है। तो शिक्षक के क्षेत्र में अगर बोले, बोले तो शिक्षक की प्रेरणा, ठीक है, शिक्षक की प्रेरणा यानी शिक्षक का मोटिवेशन भी जरूरी है, और साथ साथ शिक्षण विधियां, शिक्षण विधियां, ठीक है, इधर लिख देते हैं शिक्षण विधियां, बोल दिया हूं। शिक्षण विधियां कहने मतलब अगर शिक्षण विधियों में त्रुटि है तो बच्चा बोर हो जाएगा, उबाऊपन आएगा और वो सीख नहीं पाएगा। तो शिक्षण विधियां जरूरी है, प्रभावित करती हैं। शिक्षा, शिक्षक जो होता है उसकी, उसकी भी प्रेरणा होती है, पढ़ाने का मन तो हो पढ़ाने का, साथ साथ अभिप्रेरणा, वातावरण और वंशानुगत, ये सारी चीजें और भी चीजें हैं, बहुत सारी चीजें प्रभावित करती हैं, मगर इससे मुख्य चीजें हैं। तो याद रखिएगा अधिगम को प्रभावित करने वाले कारण में अभिप्रेरणा आ जाएगा, साथ साथ क्या आएगा, वातावरण, वंशानुगत आएगा, शिक्षा की प्रेरणा आएगी और शिक्षक आपका विधियां आ जाएगी, ठीक है। तो याद रखिएगा ये थोड़ा सा आपका शिक्षा को, अधिगम को प्रभावित करने वाली कारक है। इसके आगे थोड़ा सा और बढ़े तो देखिए अधिगम के सिद्धांतों की अगर बात करें थोड़ा सा, ठीक, तो अधिगम के सिद्धांत की बात करें तो देखिए अधिगम के सिद्धांत में दो प्रकार के सिद्धांत आपको प्राप्त होते हैं, ठीक है। कौन कौन से सिद्धांत है? तो पहला है व्यवहारवादी सिद्धांत, कौन सा है? व्यवहारवादी सिद्धांत, और दूसरा है आपका संज्ञानवादी सिद्धांत। तो थोड़ा समझ लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं, इसको डिटेल, डिटेल करते हैं। देखिए व्यवहारवादी सिद्धांत की अगर बात का, बात की जाए तो देखो सबसे पहले इसके प्रतिपादक Thorndike, B F Skinner, E P Pavlov और सी एल हल, ये वगैरह जो है। पहले बात तो यही क्वेश्चन पूछेगा व्यवहारवादी सिद्धांत जो देने वाले हैं वो कौन कौन है। तो ये जो लोग हैं ये व्यवहारवादी सिद्धांत, व्यवहारवादी क्या है? तो अब देखिए सीखते कैसे है, प्रैक्टिस करते हैं, अभ्यास करते हैं, उसके बाद आपके व्यवहार में परिवर्तन आता है। तो व्यवहार में जो परिवर्तन आया, ठीक है, तो व्यवहार में जो परिवर्तन आया, जो वो जो कैसा था वो स्थायी परिवर्तन है। अगर उसके माध्यम से आप सीखते हो तो ये बोलो, ये जो है वो क्या कहलाएगा, व्यवहारवादी सिद्धांत कहलाएगा, ठीक है। आपने कैसे सीखा, पहले आपने क्या किया, प्रशिक्षण लिया, फिर अभ्यास किया, उसके बाद क्या किया, आपको अनुभव आया, और ये अनुभव कैसा है, व्यवहार कैसा है आपका, स्थायी है, तो स्थायी है, ये आपका क्या हो गया, व्यवहारवादी सिद्धांत ऐसे ही बोलते हैं, ठीक है। इसमें आपका क्या होगा, इसमें आपका क्या होगा, आपका याद रखिएगा ये धीरे धीरे होने वाली प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है, ये धीरे धीरे होती है, ठीक है। ये जो व्यवहारवादी सिद्धांत है वो कैसा है, धीरे धीरे होती है। कैसे, पहले प्रशिक्षण करोगे, अभ्यास करोगे, उसके बाद फिर अनुभव आएगा, वो अनुभव स्थायी होगा। जैसे मैंने बोला गाड़ी चलाने का बोला, जैसे मैंने बोला कि आपका आ, कोई लिखना है, सुलेख लिख रहे हो, अच्छी राइटिंग चाहिए तो धीरे धीरे होगा। तो ये कहते हैं व्यवहारवादी लोग कि ये ये जो प्रक्रिया है कैसी है, आपका स्थायी है और सॉरी स्थायी व्यवहार में स्थायी परिवर्तन है और ये धीरे धीरे होने वाली प्रक्रिया है। साथ साथ उन्होंने कहा ये मनुष्यों में भी होती है और जानवरों में भी होती है, ठीक है, जानवरों में भी होती है। ओके, तो याद रखिएगा ये इस, इसका व्यवहारवादी का मेन कंसेप्ट है और आगे अभी तो समझना ही है। साथ साथ संज्ञानवादी क्या है, तो बोले ये ना ज्ञान से होता है। किससे होता है? ज्ञान से होती है। अंतर्दृष्टि का सिद्धांत होता है, संपूर्णता का सिद्धांत होता है। ये कहते हैं इसमें कि ये ना जो अधिगम है ना ये तुरंत होता है, अचानक होता है। अचानक कैसा होता है ये? अचानक। आगे हम लोग पढ़ेंगे, वो चिंपांजी को केला देंगे ना तो अचानक उसके दिमाग में क्या आएगा, अचानक सूझ आएगी कि हाँ इसको डंडे को जोड़ के मैं केला को प्राप्त कर लूं, या डब्बा को जोड़ जोड़ के केला को निकालूं। अचानक होगा, अचानक। ये अचानक की बात नहीं करते, ये बोले धीरे धीरे आएगा, अभ्यास करते करते आएगा। ये मेन डिफरेंस यही है। ये कहते हैं कि अधिगम जो कैसे आएगा, धीरे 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 आ जाएगा, ठीक है। और ये कहते हैं कि अचानक आता, सूझ, सूझ का आपका संपूर्णता का सिद्धांत बोलते हैं, संपूर्ण। और कैसे आएगा तो ज्ञान से आएगा, ज्ञान से। ये कहते हैं अनुभव से आएगा, ठीक। तो ये अलग अलग सिद्धांत है। संज्ञानवादी सिद्धांत के नाम से जानते हैं, या इसका अन्य नाम सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत है। इसका अन्य नाम गेस्टालवादी सिद्धांत है, गेस्टालवादी सिद्धांत भी बोलते हैं। कौन कौन दिया था, तो ये, ये सब चीजें हैं, मैक्स वर्दिमीर, कोहलर, कुर्ट लेविन, कोफा वगैरह वगैरह जो लोग हैं ये लोग दिए थे। इसको समझे कि इन्होंने ये कहना क्या चाहते थे। और ये केवल किसमें होता है, तो लगभग लगभग मनुष्यों में होता है, ठीक है। चिंपांजी में प्रयोग करते हैं, उसका डीएनए हमारा हमसे मैच करता है, इसलिए उन्होंने प्रयोग किया था। ये मनुष्य में होता है, ठीक है। तो दो प्रकार के सिद्धांत हम लोग पढ़ेंगे अधिगम में, एक व्यवहारवादी सिद्धांत और एक आपका संज्ञानवादी सिद्धांत, ठीक है। तो चलिए चालू करते हैं। सबसे पहले आज यही टॉपिक देखते हैं, व्यवहारवादी सिद्धांत में हम लोग आज थार्नडाइक का सिद्धांत को देखते हैं। बहुत क्वेश्चन आते हैं यहाँ से, ठीक है। थार्नडाइक के बाद ये बाकी और लोगों को देखेंगे। तो अगला देखेंगे अधिगम के सिद्धांत में व्यवहारवादी में थार्नडाइक को देखेंगे, ठीक है। देखिए अधिगम के व्यवहारवादी सिद्धांत में सबसे पहला है थार्नडाइक का सिद्धांत। देखिए थार्नडाइक जो है ये शिक्षा मनोवैज्ञानिक थे, ठीक, पहली बात तो यही याद रखिए। थार्नडाइक कैसे थे? शिक्षा मनोवैज्ञानिक थे। इन्होंने क्या किया, प्रयोग किया, अपने अधिगम के लिए एक प्रयोग किया, उस प्रयोग को समझना है। और ये देखिए ये कहाँ के थे, याद रखिएगा, ये अमेरिका के एक क्या थे, मनोवैज्ञानिक थे। व्यवहारवादी क्या है, व्यवहारवादी को क्या करते थे, फॉलो करते थे, ठीक है। ये मानते थे कि व्यवहार से लोग सीख सकते हैं, सीखना जो लर्निंग है व्यवहार से आता है। साथ साथ देखिए इन्होंने अधिगम के सिद्धांत के सबसे पहले दिया था, इसीलिए प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक के नाम से भी जाना जाता है। सबसे पहले इन्होंने दिया था ना, इसलिए याद रखिएगा थार्नडाइक का जो सिद्धांत है ये वाला व्यवहारवाद का, ये प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक क्यों कहलाते हैं, क्योंकि इन्होंने सबसे पहले दिया है। उसके बाद देखो तो इन्होंने थ्योरी कौन सी दी, एस आर थ्योरी। आगे समझते हैं एस आर थ्योरी क्या है। और इनके दो नियम है, मुख्य नियम और गौण नियम, उसको भी देखना है। मुख्य नियम में तीन नियम है, गौण नियम में पांच नियम है। तो इन्होंने नियम दिया है, ठीक है। पहले देख लेते हैं कि इन्होंने क्या क्या सिस्टम दिया। तो देखो उन्होंने क्या कहा, ठीक, उसको देखना है। इस सिद्धांत से पहले देखो इनके अन्य नाम को पहले देखेंगे। देखो उन्होंने क्या कहा, एक होता है उद्दीपन, ठीक है, और एक कहा उन्होंने कहा अनुक्रिया। इसको ऐसे समझ लेते हैं, उद्दीपन और एक कहा अनुक्रिया। अनुक्रिया मतलब रिस्पॉन्स यानी आर, ठीक है। उद्दीपन मतलब स्टिमुलेशन यानी एस, ठीक है। तो देखिए उद्दीपन एस और अनुक्रिया आर, ठीक है। स्टिमुलेट यानी उद्दीपन और अनुक्रिया मतलब रिस्पॉन्स, एस आर। उन्होंने थ्योरी दी है एस आर थ्योरी, ये इसीलिए एस आर थ्योरी मैंने लिखा हुआ है, एस आर थ्योरी, ठीक। पहला इसका सिद्धांत का नाम क्या है, S R, S R theory. S R theory क्यों बोलते हैं? क्योंकि उन्होंने जब सिद्धांत दिया तो उद्दीपन और अनुक्रिया के बेस पर उन्होंने सिद्धांत दिया है और इसी आधार पर उन्होंने प्रयोग भी किया, इसलिए बोलते हैं एस आर थ्योरी। अब उन्होंने बोला क्या, देखिए अनुक्रिया करता है यानी जो काम करता है, ठीक है, जो काम करता है उसको क्या बोलेंगे, काम करने वाला, ठीक, काम करने वाला को क्या बोलेंगे, अनुक्रिया करने वाला अनुक्रिया कहलाएगा, रिस्पॉन्स कहलाएगा, ठीक है। रिस्पॉन्स जो रिस्पॉन्स देगा, ठीक, जैसे मान लीजिए आपको नौकरी प्राप्त करनी है तो आप क्या कहलाएंगे, अनुक्रियाकर्ता कहलाएंगे, ठीक है। और उद्दीपन क्या कहलाएगा, उद्दीपन, ठीक, उद्दीपन वो वस्तु, वस्तु को हम लोग क्या बोलेंगे, जो वस्तु होगी उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उद्दीपन, जिसकी वजह से आप काम करेंगे उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, वस्तु बोलेंगे, यानी उद्दीपन बोलेंगे, स्टिमुलेट बोलेंगे, ठीक है। तो याद रखिए एस आर थ्योरी, उन्होंने उनका मेन जो सिद्धांत था वो था कि वो बोल रहे थे कि जो अनुक्रिया करता है आर, ठीक है, रिस्पॉन्स करता है, ये जो है ये उद्दीपन के बिना काम ही नहीं करेगा, ठीक है। उद्दीपन इसमें उन्होंने बताया कि उद्दीपन जो है वो मेन है, जो वस्तु है वही मेन है, उसी की वजह से ही वो आर जो है वो रिस्पॉन्स कर रहा है, इसीलिए एस आर थ्योरी उन्होंने दिया था, ठीक है, एस आर थ्योरी। तो एस है तो आपका आर होगा। उन्होंने बताया, देखो क्या हुआ, प्रयोग किया, बिल्ली पे किया, बिल्ली पे, ठीक है। तो बिल्ली क्या हो गया, अनुक्रिया करता हो गई, ठीक है, यहीं पर कर देते हैं, बिल्ली क्या हो जाएगी, ठीक, बिल्ली हो जाएगी अनुक्रिया करता, ठीक, अनुक्रिया करता। और उन्होंने क्या किया, बिल्ली को पिंजरे में रख दिया। अब पिंजरे में रखने के बाद बेचारी बिल्ली को भूखे रखे और सामने में क्या किया आपका, रख दिया क्या आपका आ, मछली, मृत मछली, ठीक है, क्या रख दिया है, मृत मछली, मृत मछली, ठीक है, याद रखिएगा, मृत मछली उन्होंने रख दिया। और ये क्या हो गया उसका उद्दीपन, ठीक। अब उन्होंने बिल्ली को बंद कर दिया पिंजरे में और रख दिया क्या आपका बाहर में मृत मछली। अब बिल्ली क्या करे, तो बिल्ली क्या करती है, अपना हाथ पैर चलाती है, अभ्यास आपका क्या करती है, अभ्यास व्यास करती है, देखती है, और सडन क्या होता है, एक आपका लीवर पे उसके पैर पड़ जाता है और दरवाजा खुल जाता है, बिल्ली आती है मछली को खा लेती है। यही है क्या हुआ, बिल्ली ने क्या किया, बिल्ली को भूखे रखे थे, भूखी बिल्ली थी, भूखी बिल्ली क्या करती है, भूखी बिल्ली पिंजरे पे हाथ पैर मारती है, अचानक उसका पैर किस पे पड़ता है, लीवर पे पड़ता है, और लीवर पे पड़ने के बाद क्या करती है वो, दरवाजा खुलता है, वो मछली को पाती है और खा लेती है और उसका पेट भर जाता है।
अब यही प्रक्रिया उन्होंने बार बार दोहराई, ठीक है, बार बार दोहराई। फिर से उसने, उन्होंने क्या किया, फिर से उस बिल्ली को रखा, फिर बिल्ली क्या की, वैसी काम की, वैसे क्या काम की, वो क्या की, बार बार पिंजरे पर हाथ पैर मारती है, अचानक फिर से उसका पैर लीवर पड़ता है। ऐसे करते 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 अभ्यास करते करते प्रशिक्षण हो, प्रशिक्षित हो जाती है। और प्रशिक्षित होने के बाद अब उसको बंद करते हैं ना, तो वो क्या करती है, वो डायरेक्ट क्या इधर उधर हाथ नहीं बढ़ते, सीधा लीवर पर हाथ मारती है और सीधा दरवाजा खुलता है, जाके मछली खा लेती है। यानी उसका जो अनुभव है, जो वो सीखा, धीरे धीरे क्या हो गया, अभ्यास। इसीलिए तो धीरे धीरे ये होता है। कैसे होता है, ये जो व्यवहारवादी ने कहा ये धीरे धीरे होता है, और उसके बाद धीरे धीरे होने के बाद क्या हो, स्थायी हो गया। अब जैसे ही उसको बंद करते हैं, जैसे उसको बंद करते हैं वो क्या हो जाता है, वो जाती है, उसको लीवर पैर मारती है, खुलता है, जाके खा लेती है। तो ये याद रखिएगा अधिगम के सिद्धांत में। अब सुनना, अब ये जो सिद्धांत के अन्य नाम है कैसे, देखिए अब देखिए जब वो मछली को प्राप्त कर ली तो मछली, देखो बिल्ली, सॉरी ये बिल्ली और मछली अनुक्रिया करके मछली को प्राप्त कर ली, और ये जब जब मछली को प्राप्त कर लेती है तो इनके बीच एक संबंध बनता है जिसको अनुबंधन कहते हैं। जब आप मेहनत करेंगे और लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे तो आपके बीच और उस लक्ष्य के बीच एक संबंध बनेगा, अरे अरे हाँ यार अब मैं कर सकता हूँ, सीख गया। तो दूसरे भी आप कर सकते, जैसे मान लीजिए आपने टेस्ट दिया और अच्छे नंबर आए, ठीक है, साथ साथ, या फिर ऐसे नहीं समझ रहे तो ऐसे समझिए, मान लीजिए आपने खाने बनाने को ट्राई किया और खाना बनाया, एक दिन थोड़ा सा ठीक ठाक बना, एक दिन जल गया, एक दिन ठीक ठाक बना, तो अब आपको लगने लगा नहीं मैं बना सकता हूँ या बना सकती हूँ, धीरे धीरे उसके बाद आपका परफेक्शन आता है। तो वही चीजें हैं, जब आप क्या करते हैं, बिल्ली जो है मछली को प्राप्त कर ली तो इसके बीच एक क्या बना, अनुबंधन बन गया, उसी को क्या बोलेंगे, अनुबंधन। अगर ऐसा नहीं होता है तो अनुबंधन बनेगा ही नहीं, अगर आपका लक्ष्य मिलेगा ही नहीं तो अनुबंधन नहीं बनेगा, और अनुबंधन बन गया तो याद रखिएगा तब जाके हम मानेंगे कि अधिगम हुआ है, अधिगम, अधिगम हुआ है। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, अनुबंधन कब बनता है, जब अनुक्रिया करके, अनुक्रिया करके जो आप क्या क्या करते हैं, अनुक्रिया जो है, उद्दीपन, अनुक्रिया करके उद्दीपन को प्राप्त कर लिया जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, अनुबंधन हो गया बोलेंगे, ठीक है। अब, अब देखिए, अब अनुबंधन अगर नहीं बना तो देखो एक और बात समझिए आप, मान लीजिए आपने क्या किया, साइकिल चलाई, ठीक, या फिर आपने गाड़ी चलाई, क्या हुआ, आप पहले दिन गिरे, अभ्यास किया, उसके बाद दूसरे दिन और थोड़ा सा ठीक सीखा, तीसरे दिन ऐसे करते करते पंद्रह दिन में आप क्या है बैलेंस बनाना सीख गए। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद आपको लगने लगता है कि आप चला लेंगे, और जब आप चलाने लगते हैं तो क्या होगा, इन दोनों के बीच, गाड़ी और आपके बीच एक संबंध बन जाता है कि हाँ मैं चला सकता हूँ, इतना कॉन्फिडेंस आ जाता है। फिर आप बाजार जाते हैं, मार्केट जाते हैं, रोड पे चलाते हैं, तो वो जो अनुबंध बना ना, उसी अनुबंध अगर वो बन गया तो समझिए जब वो कॉन्फिडेंस आ गया तब आपको कहेंगे कि हाँ अब अधिगम हो गया है। तो याद रखिएगा अधिगम होने के लिए आपका क्या जरूरी है, तो अधिगम होने के लिए अनुबंध बनना जरूरी है, अनुबंधन होना जरूरी है, ठीक है। अनुबंध यानी संबंध होना जरूरी है, ठीक है। उन दोनों के बीच क्या होना चाहिए, संबंध होना चाहिए, संबंध।
अब सुनो तो, अब इस इस सिद्धांत के अन्य नाम भी है। पहली बात तो एस आर थ्योरी क्यों बोलते हैं, तो एस मतलब क्या हो गया, स्टिमुलेशन, और आर मतलब रिस्पॉन्स, यानी उद्दीपन और अनुक्रिया दोनों होती है, इसलिए इसको एस आर थ्योरी बोलते हैं। दोनों इंपॉर्टेंट, ठीक है, दोनों मतलब इसमें उद्दीपन भी जरूरी है और अनुक्रिया भी जरूरी है, क्लियर। अब देखिए इसका संबंधवाद का सिद्धांत कहते हैं। संबंधवाद कहते हैं, अभी बताया मैंने, जब आप उद्दीपन आपका क्या करें, अनुक्रिया करके उद्दीपन को प्राप्त कर लेते हैं, यानी लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं, तो अब दोनों के बीच क्या बनेगा, एक संबंध बनेगा, उसी को संबंधवाद, इसीलिए इसको संबंधवाद का भी सिद्धांत कहते हैं। याद रखिएगा संबंधवाद का सिद्धांत क्यों कहते हैं, क्योंकि इन दोनों के बीच क्या बनेगा, संबंध बनेगा। ओके, उसके बाद देखिए प्रयत्न और भूल का सिद्धांत भी कहते हैं। प्रयत्न और भूल का सिद्धांत क्यों कहेंगे, तो देखिए आपने क्या किया, बिल्ली ने क्या किया, बिल्ली ने क्या किया, या फिर आपने क्या किया गाड़ी चलाने के लिए पहले कोशिश किए, ठीक है, कभी क्लच की जगह ब्रेक दब जाता है, ब्रेक की जगह क्लच दब जाता है, ठीक है, होता है, जब कम करना होता है स्केलेटर तो स्केलेटर ज्यादा हो जाता है, होता है। तो आपने प्रयास किया, भूला, प्रयास किया, भूला, बिल्ली भी वही कर रही थी, गई अंदर, इधर उधर हाथ पैर मार रही थी, भूल जा रही थी, एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन, उसके बाद तो उसने पा गया ना। तो याद रखिएगा प्रयत्न और भूल का सिद्धांत भी कहते हैं, इसीलिए प्रयत्न किए और भूल गए, बच्चों के लिए बहुत जरूरी है, प्रयास करवाते रहते हैं, प्रयास करवाते रहते हैं। ओके, देखना ना अभी बच्चों का अभी आएगा कि क्लास में क्या उपयोगिता है इसकी, तो वो भी समझ लेंगे। उसके साथ साथ प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत है, वही है प्रयत्न और प्रयास, मतलब प्रयास करते हैं और त्रुटि करते हैं, प्रयास करते हैं त्रुटि। याद रखिएगा अधिगम में एक इंपॉर्टेंट कारक एरर यानी आपका क्या होता है, त्रुटि होता है। आप बच्चों को पनिश मत कीजिएगा, ये स्वाभाविक प्रक्रिया है। थोड़ा सा लिख देते हैं इसको, अधिगम, अधिगम की एक स्वाभाविक, स्वाभाविक प्रक्रिया त्रुटि है, त्रुटि, त्रुटि है, ठीक है, याद रखिएगा अधिगम की एक स्वाभाविक प्रक्रिया त्रुटि है यानी एरर है, ठीक है, एरर है मतलब त्रुटियाँ होंगी ही होंगी। आप अगर अधिगम करना चाह रहे हैं, अगर सीखना चाह रहे हैं तो आपसे गलती होगी ही, आपसे भी होती है, सबसे होती है। तो गलती अगर बच्चा किसी ने, किसी ने बच्चे ने गलती की है, ऐसा नहीं है कि पड़े पकड़े डंडा और मारना चालू, ठीक है, उठा बैठा कराना जैसे पहले होता था, वैसे नहीं है, स्वाभाविक प्रक्रिया है। अगर कोई सीखने की प्रक्रिया में है या सीखना चाहता है तो उससे गलती होना स्वाभाविक है। तो आपको चिड़चिड़ाना नहीं है, डांटना नहीं है, आपको प्यार से समझाना है और ये आपके अंतर्निहित होना चाहिए कि हाँ गलती एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। तो याद रखिएगा, इसीलिए इस सिद्धांत का क्या नाम है, प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत। प्रयास करेगा बच्चा तो त्रुटि होना स्वाभाविक है, तो आप याद ध्यान रखिएगा इस सिद्धांत को प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत भी कहते हैं। उसका क्या कहते हैं, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं। अभी बताया इसमें दोनों चीजें, उद्दीपन भी होगा और अनुक्रिया भी होगी। तो अनु, अनु, अनुक्रिया जो काम करता है रिस्पॉन्स है, और उद्दीपन मतलब स्टिमुलेशन जो क्या करता है, लक्ष्य जो होता है ना, लक्ष्य वस्तु या फिर हमारा जो लक्ष्य है, लक्ष्य, ये दोनों होती है, इसलिए इसका नाम क्या है, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत कहते हैं। तो ये सिद्धांत के नाम रटने नहीं है, समझ लेना। समायोजन का सिद्धांत या संयोग का सिद्धांत क्या होता है, संयोग का सिद्धांत। ये कैसे प्राप्त हुआ, संयोग से, संयोग से, ठीक है, याद रखिएगा बिल्ली ने पैर जब पंजा मारा तो वो संयोग से उसके लीवर पे पड़ा ना, तो संयोग का सिद्धांत या समायोजन का सिद्धांत भी बोलते हैं इसको, याद रखिएगा। ये सिद्धांत के अन्य नाम है, अन्य नाम आप समझ लेंगे ना सिद्धांत को तो बहुत आसानी से अन्य नाम याद हो जाएगा, नहीं तो रटना पड़ जाएगा। ओके, देखो तो संबंधवाद का सिद्धांत, उद्दीपन और अनु, अनु, अनुक्रिया के बीच संबंध बनता है, अनुबंध बनता है, इस वजह से इसको क्या नाम है, संबंधवाद का सिद्धांत। प्रयत्न और भूल का सिद्धांत बोलते हैं, उसने प्रयत्न किया भूल गई, प्रयत्न किया भूल गई, फिर आप सीख गए, ठीक है। उसके बाद देखिए प्रयास और त्रुटि, प्रयास करोगे तो त्रुटि होगा ही होगा, इसलिए प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत कहते हैं, ठीक। बिल्ली भी प्रयास कर रही थी, उससे भी गलती हो जा रही थी। उसके बाद देखिए उद्दीपन और अनुक्रिया का सिद्धांत, उद्दीपन और अनुक्रिया दोनों होते हैं तभी तो काम होगा। उसके बाद आपका समायोजन है संयोग का सिद्धांत, बिल्ली का जो पैर है अचानक लीवर पर पड़ा, ठीक है, संयोग से पड़ा है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, संयोगवादी सिद्धांत के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ जो है आपके थॉर्नडाइक, उन्होंने इस नियम के मुख्य रूप से तीन नियम बताए, मुख्य नियम जो है इनके तीन है और गौण नियम पांच बताए, तो थोड़ा उसको भी देख लेते हैं, ठीक है। अधिगम के निम्न में से, अच्छा ये प्रश्न आ गया, पहले हम लोग चलो ना प्रश्न कर लेते हैं। पहले 2019 में आया था, देखो देखो अधिगम के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है, तो देखो मैंने अभी अभी बताई, विशेषता बताई थी आपको कि अधिगम के लिए क्या आवश्यक होता है, सीखने के लिए सबसे ज्यादा आवश्यक क्या होता है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्या है, उत्तम पालक बालक संबंध, उच्च बुद्धिमत्ता, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा है नहीं गलत है वो, मगर अच्छे में ज्यादा अच्छा चुनना है हम लोग को, ठीक है। उसके बाद क्या है, उत्तम विद्यालय वातावरण, ये भी सही है, और सीखने की इच्छा, तो इन सब में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या होगा, सीखने की इच्छा, ठीक है। सीखने की इच्छा नहीं है, अगर मोटिवेशन नहीं है, प्रेरणा नहीं है, अभी प्रेरणा नहीं है, तो आप नहीं सीख सकते हैं, आप कर ही नहीं पाएंगे। बाकी कुछ भी रहे, आपका मन ही नहीं है, ठीक है, तो गणित पढ़ाने वाला दो दो चार बोल बोल के मर जाएगा, मगर आप नहीं सीखेंगे, ठीक है। बचपन में होता था गुरुजी जो मारना है मार लो, मगर मैं तो नहीं सीखूंगा, नहीं सीखूंगा मतलब नहीं सीखूंगा, ठीक है, वैसा वाला हो जाता सीन। तो याद रखिएगा, सीखने की अगर इच्छा नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते फिर, ठीक। तो सीखने की इच्छा, और बच्चों को जगानी पड़ती है सीखने की इच्छा, एक्सटर्नल आपका मोटिवेशन देख के फिर उसके बाद इंटरनल अपने आप आ जाता है, ओके। तो देखो सीखने की इच्छा जो है, सीखने की इच्छा बहुत इंपॉर्टेंट है, पहला क्वेश्चन, ठीक, 2019 में आया था, ध्यान रखना। साथ साथ देखो और, ठीक, यदि किताब पढ़ने पर किसी बालक को प्रसन्नता की अनुभव होती है तो उसको क्या, तो क्या कहेंगे उसको, ठीक है, बाह्य अभिप्रेरणा, आंतरिक अभिप्रेरणा, प्रसन्नता प्राप्ति के लिए उपरोक्त में से कोई नहीं। देखो बच्चा पुस्तक पढ़ रहा है, खुशी हो रहा है, खुशी अंदर से, ठीक है, अच्छा लग रहा है, मान लीजिए कोई काम आपको करने में अच्छा लग रहा है, यानी आप सेल्फ मोटिवेटेड हो, ठीक है। बाह्य प्रेरणा कुछ समय के लिए ही होती है, आप ना मोटिवेशन कोट्स को, लाइनों को, बहुत सारे जो मोटिवेशन करते हैं उन लोगों को सुन लोगे, मगर जब तक अंदर से नहीं आएगा ना तब तक नहीं हो पाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा क्या हो जाएगा, आंतरिक अभिप्रेरणा, ठीक है, आंतरिक अभिप्रेरणा बहुत जरूरी है, ये भी 2019 का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, क्वेश्चन पे बेस पे बनाते भी रहिएगा, ओके। और भी प्रश्न चर्चा, चर्चा करेंगे साथ साथ। देखो थॉर्नडाइक के मुख्य नियम हम जो चर्चा कर रहे थे उसको देखते हैं, इसमें से प्रश्न आए हैं। मुख्य नियम देखिए तीन नियम है, मुख्य नियम, मुख्य नियम कौन सा है, तीन। याद रखिए पहले थॉर्नडाइक के जो आपका अधिगम का जो सिद्धांत है उसमें से मुख्य नियम कितने हैं, तीन। पहला कौन सा नियम है, अभ्यास का नियम, अभ्यास।
बिल्ली भी अभ्यास कर रही थी, आप भी अभ्यास करते हैं, ठीक है, बच्चे भी अभ्यास करते हैं। अभ्यास सबसे ज्यादा जरूरी है, अभ्यास का नियम। इन्होंने कहा कि अधिगम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, अभ्यास, फिर तत्परता और प्रभाव और परिणाम। देखो जैसे अभ्यास करोगे तो अभ्यास, अभ्यास के लिए क्या चाहिए आपको, प्रेरणा, तैयारी, मानसिक तैयारी का नियम, इसी को बोलते हैं। तो याद रखिएगा प्रेरणा, तैयारी और मानसिक तैयारी का नियम भी बोलते हैं अभ्यास का नियम को। अभ्यास करने से क्या होता है, आप लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। बिल्ली ने अभ्यास किया, पंजे पंजे मारे तो जब तब, तब जाके क्या हुआ, लीवर खुला। तत्परता का नियम देखिए, तत्परता का नियम, तत्पर अगर तत्पर नहीं है, तत्पर नहीं कहने का मतलब है मोटिवेशन नहीं है, ठीक है, मोटिवेट नहीं है तो आपको क्या होगा, अधिगम प्राप्त नहीं होगा। तो पहले बात तो अभ्यास करना है, दूसरा क्या करना है, तत्पर रहना है, और प्रभाव और परिणाम का नियम है। प्रभाव और परिणाम में क्या होगा, जब परिणाम मिलेगा, जब अनुबंधन होगा, क्या होगा, अनुबंधन, तो अनुबंधन होगा ना, तो ये जो यहाँ पर लिखा गया संतोष असंतोष होगा, प्रभाव और परिणाम में आपको क्या होगा, अनुबंधन होना है, ठीक है। अनुबंधन कैसे होना है, तो देखिए अनुबंधन कैसे होगा, मान लीजिए आप छोटे से एक एग्जांपल दे देते हैं। मान लीजिए आपने क्या किया है, पीएससी का पेपर दिया है, प्री निकल गया आपका, तो आप मोटिवेटेड हो जाएंगे ना, आपका परिणाम अगर अच्छा सकारात्मक आया तो सकारात्मक आया तो क्या हुआ, आप मेंस के लिए और तैयारी अच्छे से करेंगे, ओके। मान लीजिए शिक्षक या सहायक शिक्षक बने तो व्याख्याता के लिए प्रयास करेंगे, आपको लगेगा अनुबंधन हो गया, अरे यार ये पढ़ने से मैं पास हो जाता हूँ, तो हम क्या करें, अनुबंधन बन गया तो आप और प्रयास करेंगे, ठीक है। किसी दिन अच्छा खाना बनाए आप लोग, ठीक, अच्छा खाना बनाए तो आप लगेगा हाँ मैं एकदम बना सकते हैं, तो रोज आप ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप मान लीजिए पढ़ा पढ़ रहे हैं या पढ़ा रहे हैं, तो अगर ये परिणाम अगर अच्छे आ रहे हैं तो आपका आपका अनुबंधन बनेगा, और अनुबंधन बनेगा तो क्या होगा, और आगे अच्छी चीजें अधिगम हो सकती है। तो याद रखिएगा इन्होंने बोला प्रभाव या परिणाम का नियम, ये तीन नियम उन्होंने मुख्य रूप से दिए, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम और प्रभाव और परिणाम का नियम। इसके अलावा उन्होंने गौण नियम है, गौण नियम भी उन्होंने पांच दिए हैं, उसको भी देख लेते हैं। देखिए गौण नियम देखिए, अच्छा ये देखो यही क्वेश्चन देख लो। एक शिक्षक पाठ पढ़ाते से पहले बच्चों में प्रश्न पूछकर उसमें रुचि और जिज्ञासा उत्पन्न करता है, ये किस नियम का उपयोग किया है, ठीक। तो पहले उसमें रुचि उत्पन्न कर रहा है, ठीक, कि वो वो क्या करे, पढ़े, तो क्या कर रहा है उस पर प्रभाव का नियम है, अभ्यास का नियम है, तत्परता का नियम है, समानता का नियम। तो वो रुचि उत्पन्न कर रहा है, इसका मतलब क्या, मोटिवेशन दे रहा है ना, तत्परता। तो याद रखिएगा किसका है, तत्परता क्या, अभ्यास तो, तो क्या हो जाएगा, तत्परता का नियम में आ जाएगा, ठीक है, उसको मोटिवेट कर रहा है, ओके। उसके बाद देखिए आगे गौण नियम देखो, गौण नियम में चर्चा कर लेते हैं। गौण नियम देखिए, एक बिल्ली वाली है। गौण नियम सबसे पहला है बहुप्रतिक्रिया का नियम, ठीक है। बहुप्रतिक्रिया मतलब दोहराव, दोहराव, बार बार दोहराते हैं। बिल्ली भी बार बार पंजा मार रही थी, ठीक है, लीवर पर। आप भी बार बार प्रयास करते हैं, बार बार आप क्या करते हैं, लिख के प्रैक्टिस करेंगे, याद करते हैं, तब जाके याद होती है। तो नियम क्या कहता है, बहुप्रतिक्रिया का नियम कहता है, गौण नियम में आएगा। इस ये जो सिद्धांत है इसमें क्या होगा, रिपीटेशन होता है, बार बार दोहरा होता है। साथ साथ क्या होता है, मनोवृत्ति। मनोवृत्ति का मतलब है मन की वृत्ति, मन की इच्छा। आपकी मनोवृत्ति जो है, ये गौण नियम मतलब कि ये कम इंपॉर्टेंट है, वो वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट था ऐसे। मनोवृत्ति मतलब आपकी मन की इच्छा नहीं है तो आप नहीं पढ़िएगा, ठीक है। मान लीजिए दिल टूट गया है, पढ़ने का इच्छा नहीं हो रहा, मन नहीं लग रहा, सर पे पेपर है, तो नहीं पढ़ पाओगे चाहे कुछ हो जाए, ठीक है। तो आपकी मन ही स्थिति कैसी है वो डिपेंड करता है कि आप पढ़ेंगे कि या नहीं पढ़ेंगे, या फिर आपका मोटिवेशन जो डिपेंड करेगा कि आप वो काम करेंगे कि या नहीं करेंगे। तो मनोवृत्ति बहुत इंपॉर्टेंट। आंशिक क्रिया देखिए, आंशिक क्रिया क्या होती है, किसी भी लक्ष्य प्राप्ति के लिए मान लो आज जैसे पेपर आना है, एक महीना से भी कम समय बचा है, आप पूरा बुक लेके पोथी लेके बैठ गए, आज तो पूरा खत्म कर दूंगा, हो गया गया वो, ऐसे नहीं होता है। धीरे धीरे थोड़ा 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 करके करेंगे तो हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा। समय अभी भी बहुत पर्याप्त है, ठीक है, सबके लिए बराबर समय है, अभी भी करेंगे तो हो जाएगा। देखिए आंशिक क्रिया का क्या हुआ, आंशिक क्रिया कहने का मतलब हुआ कि आप किसी भी काम को कर रहे हो तो क्या करो, थोड़ा थोड़ा बांट बांट के करो, ठीक है। इकट्ठा आप अगर लेके बैठ जाओगे तो नहीं कर पाइएगा। तो किसी भी बड़े काम को करना है तो छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़े या करे। बच्चों को भी ऐसे ही सिखाना है कि अगर आपको पूरी चीजें याद करवानी है तो पूरे एक साथ पूरा नहीं करवा देना, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा बांट के पढ़ना। तो गौड़ नियम में आंशिक क्रिया का नियम बहुत इंपॉर्टेंट है, मनोवृत्ति है और बहुप्रतिक्रिया का नियम है, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ आ रहा होगा। उसके बाद आत्मीकरण का नियम, अगर आत्मीकरण का मतलब होता है आप अपने आप में उस सहज उसको कर लेना, ठीक है, रटना नहीं है, समझाना है। आत्मीकरण उसको व्यवहारिक जीवन में ले आना है, आत्मीकरण कर देना उसका, ठीक है। तो याद रखिएगा आत्मीकरण। और सहचर्य का नियम होता है साथ साथ करना, यानी उसको क्या करना है, साथ साथ आपको ले लेना, उसको क्या कहना सहचर्य का नियम। ये पांच नियम गौड़ नियम है, आप ऐसे पढ़ भी लोगे तो चल जाएगा, ठीक है। क्या है, बहु बहुप्रतिक्रिया का नियम, बार बार करवाना, साथ साथ आपका मनोवृत्ति का नियम, आपका क्या क्या मन की इच्छा होगी तो हो पाएगा। उसके साथ आंशिक क्रिया का नियम, आंशिक क्रिया कहने का मतलब है थोड़ा थोड़ा काम करवाना। लास्ट आपका आत्मीकरण यानी उसको क्या करना, सहज कर देना, और सहचर मतलब सास के करना, ठीक है। लास्ट में देखिए, देखिए प्रयोग किस पे किया उन्होंने, बिल्ली पर, और कैसा था प्रयोग, और उसका उद्दीपन कैसा था, मृत मछली, ठीक है। लक्ष्य क्या था, मछली प्राप्त करना। तो ये आपका क्या हो गया, ये हो गया गौर्निया थार्नडाइक, ये ये बिल्ली है, वही वाली बिल्ली, ओके। उसके बाद देखो आगे बढ़ते हो, ठीक है। ये अनुक्रिया मैंने बता दिया, अनुक्रिया मतलब रिस्पॉन्स क्या हो गया, रिस्पॉन्स किसको हो गया, बिल्ली, और उद्दीपन क्या हो जाएगा, उद्दीपन मतलब मृत मछली हो जाएगा। देखो कहीं क्या हुआ प्रयोग में, जब मैं पहले बता चुका हूँ, प्रयोग क्या हुआ, बिल्ली पे, बिल्ली ने क्या किया है, मृत मछली को पाया है, कैसे पाया है, पिंजरे में बंद थी, लीवर पर अचानक पैर पड़ा, और क्या हुआ, संयोग से पैर पड़ा और वो प्राप्त कर ली। तो ठीक है, ये आपका बता चुका हूँ पहले ही। इसके बाद देखिए इसका कक्षा में क्या उपयोगिता होती है, बच्चों से हम मतलब इस बच्चे से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, मुद्दा तो ये है ना, तो बच्चे से कैसे कनेक्ट करेंगे वो देखिए, देखिए क्या कर सकते हैं। इस नियम से क्या पता चलता है कि बच्चों बच्चों में बार बार इसको प्रयास करवाना चाहिए। जैसे बिल्ली क्या कर रही थी, बार बार प्रयास कर रही थी, वैसे ही बच्चों से प्रयास करवाएंगे तो वो सीख जाएंगे, ठीक है। तो क्या होगा, संयोग से सीख जाएंगे। तो बच्चों को बार बार इससे प्रयास करवाना चाहिए। ये तो बार बार प्रयास करने का मतलब क्या हुआ, जो मंद बुद्धि बालक होता है ना, जो कमजोर बालक होते हैं, इसके लिए सबसे अच्छा विधि है ये, ठीक है। बार बार प्रयास करो, देखो दोहरा दोहरवाते हैं, ठीक है, रिपीट करवाते हैं। तो बच्चों में बार बार प्रयास करवाना चाहिए। बच्चों में त्रुटि संभव है, त्रुटि है ना, गलतियां होंगी, जैसे बिल्ली बार बार गलती कर रही थी वैसे बच्चे त्रुटि करेंगे। सीखने में अधिगम में त्रुटियां होना स्वाभाविक चीज होती है। उसके साथ साथ देखिए शुद्ध उच्चारण बालक इसी सिद्धांत से सीखते हैं। अगर बच्चों से शुद्ध उच्चारण करवाना है, शुद्ध उच्चारण मतलब आपको एग्जैक्ट आपको जो वर्ड है वो आपको करवाना है। जैसे हम लोग दोहराते थे बच्चे बचपन में, आपका जो क कबूतर है, ख खरगोश है, अ अनार है, तो ये सब शुद्ध उच्चारण भी सिखाना है तो क्या करना, बार बार ये काम को करवाना पड़ेगा, ठीक है। और उसके बाद ये जो सीखना है वो स्थायी हो जाएगा, और व्यवहार जो जब स्थायी हुआ तो यानी समझिए कि सीख गया।
उसके साथ साथ देखिए मंद बुद्धि के जो बालक होते हैं, थार्नडाइक का सिद्धांत इसके लिए बहुत उपयोगी होता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये सिद्धांत था थार्नडाइक का सिद्धांत। हमने आज क्या पढ़ा, तो सबसे पहले अधिगम पढ़ा। व्यवहार में स्थायी परिवर्तन अधिगम होता है। व्यवहार में जो परिवर्तन है तीन कारणों से आया, स्थायी हुआ तो हम अधिगम मानेंगे, ठीक है। इसमें आपका सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो चीजें विशेषताएं होती हैं वो क्या है, आत्मप्रेरणा, स्वप्रेरणा होती है, ठीक है। उसके बाद हमने थार्नडाइक का सिद्धांत दिया, व्यवहारवादी में थार्नडाइक के सिद्धांत को हमने देखा, और इसके बाद और बी एफ स्किनर वगैरह जो बच गए हैं उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आराम से आप पढ़ते जाइए, नोट्स बनाते जाइए, और इसका पीडीएफ जो है आपको हमारे वेबसाइट पर मिल जाएगा, तो इसलिए कोई टेंशन नहीं लेना है, बस आप बने रहिए। हर फिर मिलेंगे हम लोग कल दो बजे। आज के लिए इतना ही, thank you.